नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. तीन फरवरी 2021 के डेली एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। कौन कौन से आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे? देखिए, आज बहुत अच्छे आर्टिकल्स हैं, लेकिन दो आर्टिकल बजट के हैं और दोनों आर्टिकल बजट के मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। और ये दोनों आर्टिकल्स अच्छे इसलिए लगे क्योंकि जो पहला आर्टिकल आपके सामने है, a normal budget for abnormal times. यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि भाई समय बहुत खराब है और इतने खराब समय में भी सरकार एक नॉर्मल बजट लेके आई है। कहीं ना सरकार, कहीं ना कहीं सरकार कम पैसा खत्म कर रही है। ये कौन बोल रहा है? ये बोल रहे हैं मिस्टर एम सुरेश बाबू, जो कि प्रोफेसर हैं इकोनॉमिक्स के एट आईआईटी मद्रास। तो आईआईटी मद्रास के इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर बोल रहे हैं कि भैया ज्यादा खर्चा करने की जरूरत है, समय खराब चल रहा है और सरकार बजट छोटा लेके आई है, नॉर्मल बजट लेके आई है। तो यहाँ पे एम सुरेश बाबू क्या बोल रहे हैं ये देखेंगे। और एट द सेम टाइम इसके काउंटर पॉइंट आ रहा है किसकी तरफ से? दूसरा आर्टिकल है टी टी राम मोहन जी का, जो कि आईआईएम अहमदाबाद में प्रोफेसर है। तो भाई दोनों पर्सनालिटीज जिन्होंने दो आर्टिकल्स लिखे हैं दोनों तगड़ी हैं। ये क्या बोल रहे हैं? ये बोल रहे हैं good bye to fiscal orthodoxy. ये बोल रहे हैं कि सरकार को जितना पैसा खत्म करना चाहिए उससे ज्यादा खत्म कर रही है। यानी मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए जो इंटरनेशनली एक्सेप्टेड नॉर्म्स हैं पैसा खत्म करने के, उससे ज्यादा सरकार पैसा खत्म कर रही है। तो जो अब तक फिजिकल डेफिसिट का टारगेट तीन साढ़े तीन परसेंट पे रखा जाता था, अब उसको दो हजार पच्चीस छब्बीस तक साढ़े चार परसेंट करने की बात हो रही है। तो इसको देखेंगे। यहां पे बिल्कुल ही काउंटर व्यू पॉइंट आपको मिलेगा बजट का, क्योंकि इस समय पे अगर आप समझोगे तो हर इंसान ये बोल रहा है कि बजट में ज्यादा पैसा एलोकेट करो, बजट में ज्यादा पैसा एलोकेट करो। बहुत ही कम ऐसे लोग मिलेंगे जो बोलेंगे कि नहीं भाई बजट में थोड़ा कम पैसा खत्म करो, ज्यादा खर्चा हो रहा है। ऐसे बहुत कम लोग हैं। ज्यादातर जगह आप जो देख रहे होगे आर्टिकल्स, वहां पे सरकार को क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि पैसा और खत्म करो अलग अलग सेक्टर्स में। लेकिन इस पर्टिकुलर आर्टिकल में आपको ये व्यू पॉइंट मिलेगा कि पैसा ज्यादा खत्म करना क्यों ठीक नहीं है, थोड़ा कम खत्म करना क्यों ठीक है। तो इसको समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। उसके बाद कुछ और आर्टिकल्स भी हैं, जैसे कि सेटबैक इन म्यांमार। अब इसको मैं अभी तो नहीं डिस्कस कर पाऊंगा क्योंकि ये दो बजट के आर्टिकल्स में ठीक-ठाक समय लगने वाला है। इसके बाद एक और न्यूज जो मुझे इंपॉर्टेंट लगी, national league for democracy Myanmar में जो हो रहा है, that I will cover separately in a video. समय नहीं मिल पाया पीपीटी बनाने का, मैं जल्दी बना दूंगा। एक ही आर्टिकल मैं आपसे डिस्कस करूंगा लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को लेके। यहाँ पे जो हमारी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्सेज हैं, जो अपनी जान मुसीबत में डाल के माओइज्म के खिलाफ लड़ती रहती हैं, छत्तीसगढ़, दंतेवाड़ा, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश जैसे स्टेट्स में माओइस्ट के अगेंस्ट में, वो कितनी प्रिपेयर्ड हैं, उन्होंने 2008 से लेकर 2020 तक कितने माओइस्ट को हराया है, और आगे ये माओइज्म फिर से उठ ना जाए, फिर से लोगों को परेशान ना करने लगे, उसके लिए क्या-क्या किया जा सकता है, उसके बारे में यहाँ कुछ पॉइंट्स बताए गए, तो इन पॉइंट्स को देखेंगे।
तो चलिए शुरुआत करते हैं इस आर्टिकल से, a normal budget for abnormal times. हमेशा की बात है, वीडियो पे लाइक का बटन अब कब तक नहीं दबाया हो तो बिल्कुल दबाइए, वीडियो को शेयर करिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करिए, ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा सिलेबस फ्री ऑफ कॉस्ट आपका कवर हो रहा है। प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप देख सकते हैं कि मैंने कौन कौन सी प्लेलिस्ट बना रखी है। बहुत सी NCERT, Spectrum की किताब, geography, environment and ecology, economics, polity, सब पे आपको वीडियोस मिल रही हैं। तो जो जो वीडियोस मैंने बनाई है उसके लिए आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके एक बार रेफर कर सकते हैं वीडियोस को। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको लेक्चर की वीडियो मिल जाएगी, लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम और ज्वाइन बटन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरी बहुत सी प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो भाई normal budget for abnormal times, contrary to expectations, the budget maintains incrementalism and continues with business as usual. अब आप बोलोगे ये इंक्रीमेंटलिज्म का मतलब क्या है? इंक्रीमेंटलिज्म का मतलब होता है ग्रेजुअलिज्म, किसी चीज को धीरे-धीरे करना, किसी चीज को ग्रेडेड प्रकार से करना। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपका खर्चा है महीने का सौ रुपए का, आपके पास पैसे आए और आपने एकदम से अपना खर्चा सौ रुपए से बढ़ा के चार सौ रुपए प्रति महीने कर दिया, तो आप बोलोगे एकदम से इंस्टेंट इंक्रीज हुआ। एक चीज क्या आपने की कि आपके पास सौ रुपए है, आपने हर महीने दस दस रुपए से अपना खर्चा बढ़ाया, तो पहले महीने एक सौ दस रुपए किया, दूसरे महीने एक सौ बीस रुपए किया, फिर एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास। इसको आप बोलोगे ग्रेजुअलिज्म, इंक्रीमेंटलिज्म। मतलब आप अपना खर्चा बढ़ा रहे हो बट खर्चा आप धीरे धीरे बढ़ा रहे हो। ठीक है भाई। अब ये जो बजट 2021 आया है, ये आया है in the backdrop of optimism. Optimism क्या है? ऑप्टिमिज्म ये है कि शुरुआत में जो एक्सपेक्ट किया गया था कि हमारी जो इकोनॉमी है वो साढ़े नौ परसेंट से नीचे जाएगी, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, हमारी खुद की फाइनेंस मिनिस्ट्री, सबने अपने अपने प्रोजेक्शंस किए थे। रिसेंटली कुछ ऐसे प्रोजेक्शंस निकल के आ रहे हैं कि जो हमारी इकोनॉमी है वो 7.7% से घटेगी। अब अभी इस बात को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है, ये बस एक प्रोजेक्शन है, ठीक है ना, कि हमारे बजट का प्रोजेक्शन है इकोनॉमी साढ़े सात परसेंट या सेवन पॉइंट सेवन परसेंट से नीचे जाएगी। और इकोनॉमिक सर्वे यहाँ पे क्या प्रोजेक्ट कर रहा है? इकोनॉमिक सर्वे प्रोजेक्ट कर रहा है कि 2021-22 में जो रियल जीडीपी ग्रोथ है इंडिया की वो होगी 11.1%। इसमें 4.4% का इन्फ्लेशन जोड़ दीजिए तो ओवरऑल जीडीपी ग्रोथ कितनी निकल के आ रही है नॉमिनल, 15.4%। अगर आपको समझ में नहीं आया कि ये 11%, 4.4% और 15.4% क्या है तो मैं आपको बताता हूं। अगर मान लीजिए 2019-20 में, सॉरी 2020-21 में, 2020-21 के कंपैरिजन में ही आप कंपेयर करोगे 2021-22 को, तो 2020-21 में मान लीजिए जीडीपी है 100 रुपए, ठीक है, तो 2020-21 में जीडीपी है 100 रुपए। 2021-22 में अगर आप इन्फ्लेशन रखते हो कितना, 4.4%, यानी चीजों के दाम 4.4% से बढ़े, और आपकी जो रियल इकोनॉमिक बढ़ी वो बढ़ी 11% से। रियल इकोनॉमी मतलब कि बेस प्राइस के हिसाब से, यानी कि ये जो 100 रुपए के समय पे जो प्राइसेस हैं उनके हिसाब से 11% की इकोनॉमी बढ़ रही है।
फाइनली आपको अगले साल में फिगर कितना मिला? 115.4 रुपए का। ठीक है, तो 2020-21 की इकोनॉमी थी 100 रुपए, 2021-22 की हो गई 115.4 रुपए, तो आपको नजर आ रहा है कि 15.4 परसेंट का इंक्रीज है। बट ये एक्चुअली में 15.4 परसेंट का इंक्रीज नहीं है, क्योंकि 4.4 परसेंट तो इन्फ्लेशन था, तो चीजों के दाम ही 4.4 परसेंट बढ़ रहे हैं, तो इंक्रीज कितने का है? 15.4 परसेंट माइनस चार पॉइंट चार परसेंट ग्यारह परसेंट का, यही बताया जा रहा है। तो ओवरऑल इंक्रीज 15.4 परसेंट का होगा, इकोनॉमिक सर्वे का बोलना है, यानी सौ रुपए की इकोनॉमी एक सौ पंद्रह रुपए चालीस पैसे की हो जाएगी। लेकिन इस 15.4 परसेंट में इन्फ्लेशन, महंगाई भी जुड़ी है, क्योंकि चीजों के दाम हर साल बढ़ रहे हैं। तो पहले जो चीज सौ रुपए की थी वो बाद में एक सौ चार दशमलव चार रुपए की हो गई। क्यों? क्योंकि चार पॉइंट चार परसेंट इन्फ्लेशन है। तो इन्फ्लेशन को हटा दोगे तो आपको मिलेगा रियल इंक्रीमेंट जो कि है ग्यारह परसेंट। समझ गए? नहीं समझ में आया? फिर से रिवाइंड करके सुनो। अब ये जो डबल डिजिट ग्रोथ प्रोजेक्शन बताया जा रहा है, डबल डिजिट ग्रोथ प्रोजेक्शन मतलब कि ग्यारह परसेंट का रियल जीडीपी ग्रोथ, पंद्रह पॉइंट चार परसेंट का नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ, ये डबल डिजिट इतनी तेजी से इकोनॉमी कैसे ग्रो हो रही? इसलिए ग्रो हो रही क्योंकि बेस लो है। बेस क्यों लो है? क्योंकि सात दशमलव सात परसेंट दो हजार बीस इक्कीस में इकोनॉमी घट गई है कोविड की वजह से। ठीक है, अब इन फिगर्स के ऊपर बहुत सारे एक्सपर्ट्स बहुत एडवर्स प्रकार से भी बोल रहे हैं कि ये रियलिस्टिक नहीं है, ये जबरदस्ती में सरकार फिगर्स को बढ़ा के दिखा रही है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। बट चलिए यहाँ पे हम एक बार के लिए मान लेते हैं कि ये हो भी जाता है, और अगर ऐसा हो भी जाता है तो 2019-20 की इकोनॉमी के कंपैरिजन की बात की जाए तो जीडीपी ग्रोथ कितना देखने का मिलेगा? केवल 2.4 परसेंट का। अगर आप 2019-20 के लेवल से देखो तो केवल 2019-20 के लेवल से 2021-22 की इकोनॉमी 2.4 परसेंट ज्यादा है, यानी ऑलमोस्ट दो साल लग गए हमारी इकोनॉमी को कोविड 19 के साथ डील करने में। कोविड 19 इतना गंदा मार के गया इंडियन इकोनॉमी को। इंडियन इकोनॉमी को क्या है, वो पूरी दुनिया को ही मार के गया है। अब जब प्रॉब्लम इतनी ज्यादा है, आप कह सकते हो these are abnormal times for the economy, और जब एबनॉर्मल टाइम्स हैं तो आपको जो पॉलिसी रिस्पॉन्सेज देने हैं वो नॉन स्टैंडर्ड देने हैं। नॉन स्टैंडर्ड मतलब स्पेशल पॉलिसी रिस्पॉन्सेज देने हैं, और यही एक्सपेक्टेशन थी बजट 2021 से कि हम स्पेशल पॉलिसी रिस्पॉन्सेज देंगे, लेकिन स्पेशल पॉलिसी रिस्पॉन्सेज नहीं दिए गए हैं। यहां पे बिजनेस एज यूजुअल को लागू किया गया है, इंक्रीमेंटलिज्म को लागू किया गया है। स्पेशल पॉलिसी रिस्पॉन्सिव मतलब कि ऑथर ये कहने की कोशिश कर रहा है कि आप इंक्रीज्ड एलोकेशन करो। आप पहली बात तो इनोवेटिव प्रकार की पॉलिसीज लेके आओ, स्कीम्स लेके आओ जो कि रेवोल्यूशनरी तरीके से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करे, और दूसरी बात उन पर पैसा ज्यादा खत्म करो। सरकार ने ये नहीं किया, सरकार पैसा बढ़ा रही है बट धीरे धीरे बढ़ा रही है। तो देखिए सरकार क्या कर रही है, तो फाइनेंस मिनिस्टर जी ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने जब अपनी स्पीच दी तो उनमें उन्होंने बजट में छह पिलर्स को पॉइंट आउट किया। अब यहाँ पे सारे छह पिलर्स की बात तो नहीं की गई है, लेकिन जो सबसे पहला पिलर था वो था हेल्थ सेक्टर। हेल्थ सेक्टर के रिस्पेक्ट में जब मैंने कल का एडिटोरियल डिस्कस किया था तो आपको काफी स्टैटिस्टिक्स बताए थे। अगर आपने कल का एडिटोरियल ध्यान से देखा था तो वो स्टैटिस्टिक्स आपको याद होंगे, नहीं याद होंगे तो आपने नोट किए होंगे या फिर उस पीडीएफ को सेव किया होगा, जो भी किया होगा।
अच्छा, पीडीएफ अगर मैंने नहीं डाली टेलीग्राम में तो मैं डाल दूंगा, टेंशन मत लेना। तो भाई हेल्थ एक्सपेक्टर, हेल्थ सेक्टर पहला वो प्लेयर है, पिलर है जिसको फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी बजट में पॉइंट आउट किया है। और हेल्थ के अंदर जो भी आउटलेज रखे हैं उनको अगले छह साल के ऊपर इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो खास बात यहां पे यह है कि एक रोड मैप तैयार किया जाता है और रोड मैप हमेशा लॉन्ग टर्म होते हैं। बट ऑथर यहां पे ये बोल रहा है कि यार जब आप लॉन्ग टर्म के लिए फिगर्स को अनाउंस करते हो ना, देखिए पॉलिटिशियंस क्या करेंगे, पॉलिटिशियंस अपने फिगर्स को बड़ा दिखाने के लिए उनको तोड़ मरोड़ के दिखाएंगे। तो अगर वो एक साल में सौ रुपया खत्म कर रहे होंगे तो वो कैसे दिखाएंगे कि अगले हम छह साल में हम छह सौ रुपया खत्म करेंगे। वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि लोगों को फिगर बड़ा नजर आए, और लोगों को फिगर बड़ा नजर आएगा तो लोगों को लगेगा कि भाई काम ज्यादा हो रहा है। ऑथर यहां पे ये बोल रहा है कि जब आप प्लानिंग लॉन्ग टर्म में कर रहे हो, ओके, तो इमीडिएट आउटले के ऊपर से ध्यान चला जाता है। तो अगर आप अगले छह साल की प्लानिंग कर रहे हो तो एग्जैक्टली इस साल में क्या होने वाला है इसके ऊपर से ध्यान हट जाता है। और जब इसके ऊपर से ध्यान हट जाता है तो प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस इग्नोर हो जाते हैं, उनका सिग्निफिकेंस खत्म हो जाता है। और प्रॉब्लम तो प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस में है ना, अर्जेंट तरीके से अभी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो long term outlays small term planning को, इमीडिएट प्लानिंग को इग्नोर कर देते हैं। ये बात यहां पे बताई जा रही है, पहली चीज। फिर आगे बात करते हैं, The construction of the six pillars, which was expected to be on current year's enhanced expenditure, seems to be a bit displaced, with very little increase in overall expenditure of the government. साफ-साफ बोल रहे हैं कि सरकार का जो ओवरऑल एक्सपेंडिचर है वो बहुत कम बढ़ा है। अभी वो कम कैसे बढ़ा है देखते हैं। 2020-21 का जो टोटल एक्सपेंडिचर निकल के आया है वो कितना है, thirty four lakh fifty thousand three hundred and five crore. ठीक है, किसमें, रिवाइज्ड एस्टिमेट्स में। ये रिवाइज्ड एस्टिमेट्स हैं, पहले इससे भी कम था, बढ़ा के वो thirty four lakh fifty thousand three hundred five crore हुआ। और इस thirty four lakh fifty thousand three hundred five crore, ये बीस इक्कीस की बात हो रही है, इसमें से four lakh thirty nine thousand one hundred sixty three crore capital expenditure. Capital expenditure और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बीच में फर्क आई होप आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ गया तो मैं बताता हूं। कैपिटल एक्सपेंडिचर जब आप कोई नया एसेट बनाते हो, जैसे कि आपने एक नया पोर्ट बनाया, एक नया शिपिंग पोर्ट बनाया, एक नया एयरपोर्ट बनाया, नए स्कूल कॉलेजेस बनाए, नए हॉस्पिटल्स बनाए, इसको आप बोलते हो कैपिटल एक्सपेंडिचर। समझ गए? ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स बनाए, this is capital expenditure. Okay, revenue expenditure क्या होता है कि डेली मर्रा के खर्चों को चलाने के लिए आप रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कर रहे हो। तो सरकार ने हजारों करोड़ का मार्केट से कर्जा उठा रखा है, अभी उस कर्जे पे इंटरेस्ट देना है, तो वो इंटरेस्ट रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, वो देना ही देना है। कर्जा तो पहले लेके आपने खर्च कर दिया, लेकिन उसका इंटरेस्ट तो आज दोगे, तो वो देना ही देना है। उसके बाद गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स काम करते हैं, लोगों की सैलरीज देनी है, ये क्या है, ये भाई आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है।
तो मतलब कि कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में फर्क इतना आया कि जिससे नए एसेट्स बन रहे हैं, जिससे नया इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, जिससे प्रोडक्टिव कैपेसिटी इकोनॉमी की बढ़ रही है, वो हो गया कैपिटल एक्सपेंडिचर। और जो डेली मर्रा के खर्चों को चलाने के लिए हो गया, वो हो गया रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अभी बोला यह गया कि 2020-21 में जो टोटल एलोकेशन था चौंतीस लाख पचास हजार तीन सौ पांच करोड़ का, thirty four lakh fifty thousand crore का, इसमें से कैपिटल एक्सपेंडिचर केवल four lakh thirty nine thousand था। अब fast forward to budget estimates of 2021-22, सरकार ने यह बोलना है कि 2021-22 में हम लोग खर्चा करेंगे thirty four lakh eighty three thousand two hundred thirty six crore का। 20-21 में खर्चा हुआ thirty four lakh fifty thousand का, और 21-22 में सरकार बोल रही है कि thirty four lakh eighty three thousand का खर्चा करेंगे, यानी आप केवल thirty two thousand nine hundred thirty one crore बढ़ा रहे हो। अगर आप ओवरऑल thirty four lakh fifty thousand three hundred five के कंपैरिजन में देखिए तो 1% का इंक्रीज भी नहीं हुआ है बजट में। रिवाइज्ड एस्टिमेट्स अगर आप कंपेयर करो, अगर इनिशियल एस्टिमेट्स देखोगे 2020-21 के तो बढ़ा है। 2020-21 में बीच में सरकार ने बहुत सारे अनाउंसमेंट्स किए थे जिसके चलते 15% एक्स्ट्रा पैसा खत्म हुआ है सरकार का। तो वैसे अगर आप देखो जो इनिशियल एस्टिमेट्स दिए थे बजट 2020-21 के 1 फरवरी 2020 को, उससे कंपेयर करोगे तो ये चौंतीस लाख तिरासी हजार का जो आपको फिगर दिख रहा है ये बड़ा नजर आएगा, और सरकार वैसे ही बड़ा दिखाने की कोशिश कर रही है। लेकिन हमारे इकोनॉमिस्ट बहुत तेज हैं। इकोनॉमिस्ट ने बोला कि भाई बढ़ा हुआ फिगर देखो ना, जो बाद में आपने 1 फरवरी 2020 को अनाउंस किया तो उसके बाद जो आपने और एक्स्ट्रा खर्चा किया जिसके बेसिस पे रिवाइज्ड एस्टिमेट्स आए हैं, तो खर्चा हो गया चौंतीस लाख पचास हजार करोड़ का। तो जो भी कैलकुलेशन कर रहे हो आप करो विद रिस्पेक्ट टू चौंतीस लाख पचास हजार करोड़, और चौंतीस लाख पचास हजार करोड़ जो कि 20-21 में खत्म किए गए और चौंतीस लाख तिरासी करोड़ जो कि 21-22 में खत्म किए जाएंगे, केवल 1% का इंक्रीमेंट नजर आ रहा है। और ये बोल रहे हैं ऑथर कि भाई इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए इतना इकोनॉमी नीचे चली गई, आप केवल 1% एक्सपेंडिचर बढ़ा रहे हो, इससे काम नहीं चल पाएगा, पैसा ज्यादा खत्म करो। सारे इकोनॉमिस्ट बोल रहे हैं पैसा ज्यादा खत्म करो, ठीक है। तो भाई ग्रोथ और एम्प्लॉयमेंट करानी है। अच्छा एक चीज यहां पे है, कैपिटल एक्सपेंडिचर 21-22 के बजट में 26% से बढ़ा है, लेकिन ये ओवरऑल एक्सपेंडिचर का केवल 15% है। कैपिटल एक्सपेंडिचर 26% से बढ़ा है बट ओवरऑल एक्सपेंडिचर का 15%। अभी इसका क्या मतलब है, इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूं। 20-21 में चौंतीस लाख पचास हजार करोड़ का था आपका बजट, जिसमें से कैपिटल एक्सपेंडिचर था लगभग चार लाख चालीस हजार करोड़ का। अब बोल रहे हैं कि जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो हो गया है कितना, वो हो गया है आपका लगभग 26% इंक्रीज। तो पहले कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना था, चार लाख थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़। मैं यहां पे एक लमसम कैलकुलेशन करने के लिए इसको चार लाख चालीस हजार करोड़ मान लेता हूं।
तो भाई यहाँ पे देखिए 26 परसेंट का इंक्रीमेंट बता रहा है कैपिटल एक्सपेंडिचर में, तो मैं इसको 25 परसेंट मान लेता हूं। मैं लमसम कैलकुलेशन कर रहा हूं मैथ्स की, इसलिए मैं ये अजम्पशंस ले रहा हूं। तो ये चार लाख चालीस हजार करोड़ का 25 परसेंट आप बढ़ा दो तो 25 परसेंट का मल्टीप्लीकेशन फैक्टर क्या होता है, वन बाई फोर। तो चार लाख चालीस हजार करोड़ का वन बाई फोर कितना हो जाएगा, एक लाख दस हजार करोड़। तो इस चार लाख चालीस हजार करोड़ में आप एक लाख दस हजार करोड़ मिला दो तो पांच लाख पचास हजार करोड़ हो गया। और ये पांच लाख पचास हजार crore thirty four lakh eighty three thousand crore का कितना है, लमसम पंद्रह परसेंट। यही बोल रहा है यहाँ पे कि भाई इस साल में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो छब्बीस प्रतिशत से बढ़ गया है, लेकिन उसके बाद भी जो टोटल कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो टोटल एक्सपेंडिचर का केवल पंद्रह परसेंट है। तो ये कह सकते हो कि हाँ भाई कैपिटल एक्सपेंडिचर थोड़ा बढ़ा है, बट जिस हिसाब का बजट का साइज है उस हिसाब से कैपिटल एक्सपेंडिचर कम है। हमें किसी ना किसी तरीके से जो भी सरकार कर रही है उसको क्रिटिसाइज करना है, तो भाई ऑथर क्रिटिसाइज कर रहा है। चलिए ठीक है, फिर आगे बात करते हैं। ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ के सामने आया है इससे होगा क्या, इसको सरकार बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर पुश में डालेगी। बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर को यहाँ पे बिल्डअप करना है। हम इंफ्रास्ट्रक्चर में कहीं ना कहीं पीछे हैं, ये हम मानते हैं। अभी इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर आप इस पैसे को डालते हो तो दो प्रॉब्लम है। पहली प्रॉब्लम तो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लंबे चलते हैं। जब वो लंबे चलते हैं तो मान लो उनका दो साल का टाइम है, तीन साल का टाइम है, पांच साल का टाइम है। अभी पांच साल के टाइम में अगर वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स कंप्लीट नहीं हुए तो जितना पैसा इनिशियली उनको एलोकेट किया गया था उस पैसे को बढ़ाया जाएगा, तो कॉस्ट ओवररन होंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, जब भी इस लेवल के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट चलते हैं कुछ ना कुछ नया पैसा, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा खर्चा निकल ही आता है। तो कहीं ना कहीं पाइपलाइन में एक इन्वेंट्री ऑफ फंडिंग आपको पहले से लेके रखनी है कि मान लीजिए कहीं पे पैसे का शॉर्टफॉल होता है तो इमीडिएटली उससे पैसा निकाल के वहां पे लगा दिया। लेकिन इन सब चीजों को करने में समय लग जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे बढ़ाने में समय लग जाएगा, कुछ साल लग जाएंगे, और इमीडिएटली हमको जो इकोनॉमी बढ़ाने वाली बात है ना वो नहीं हो पाएगी। Multiplier effects to lift the aggregate demand in economy might not emanate as quickly as expected. हमें इकोनॉमी सही करनी है, अपना प्रोडक्शन बढ़ाना है, जीडीपी बढ़ानी है, बट एकदम से बढ़ानी है। और जब आप इंफ्रास्ट्रक्चर पुश दे रहे हो तो आप एक लॉन्ग टर्म की प्लानिंग कर रहे हो, एकदम से कुछ नहीं हो पाएगा। ठीक है, फिर अगर आप बात करो इस साल के बजट में, तो इस साल के बजट को क्रिटिसाइज किया जा रहा है कुछ और बातों में, जैसे सेक्टर स्पेसिफिक टारगेटेड प्रपोजल्स कम है। कुछ सेक्टर स्पेसिफिक प्रपोजल्स दिए हैं, जैसे कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव दिए हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर को, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर को, ये सब मैं आपको बता चुका हूं। लेकिन प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स को छोड़ दीजिए तो भाई बाकी जो सेक्टर स्पेसिफिक हैं प्रपोजल्स वो ज्यादा खास नहीं, जैसे एग्रीकल्चर को बहुत ज्यादा पैसा एलोकेट नहीं किया गया, माइक्रो एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज को बहुत ज्यादा पैसा एलोकेट नहीं किया गया, इनको थोड़ा कम पैसा एलोकेट किया गया, जबकि ये ऐसे सेक्शंस हैं agriculture and micro and small industry जो बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में कोई रेडिकल रिफॉर्म नहीं है, ठीक है भाई।
बात हो रही थी कि फिर कुछ और चीज़ों के ऊपर बातचीत चल रही थी, जैसे कि यूरिया को न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी रिजीम के अंदर लेके आएंगे। पहले तो यूरिया में बहुत फर्टिलाइजर सब्सिडी जाती थी, अब थोड़ी कम कर दी सरकार ने, और ज़रूरी भी है। यूरिया की स्मगलिंग शुरू हो गई थी बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसी कंट्रीज में, चाइना में, वहाँ पे यूरिया बहुत महंगी बिकती थी, तो इंडिया की हेविली सब्सिडाइज्ड यूरिया वहाँ ले जाते थे। फिर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को रैशनलाइज करने की बात की जा रही थी, थोड़ी रीऑर्गेनाइज करने की बात की जा रही थी, तो यहाँ पे सरकार ने कोई चेंजेस नहीं किए। फिर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम के अंदर सरकार हर साल फार्मर्स को छह हज़ार रुपये देती है। इस छह हज़ार रुपये में भी कोई इंक्रीमेंट नहीं किया गया है, इस छह हज़ार रुपये को छह हज़ार रुपये रखा गया है। तो यहाँ पे सरकार ने कुछ चेंजेस नहीं किए बजट ने, जबकि ऑथर कह रहा है कि करने चाहिए थे। फिर बात की जाए हमारे देश में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की ग्रोथ को अगर आपको बढ़ाना है, मतलब बढ़ाना ही पड़ेगा अगर आपको पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनानी है भारत को 2025 तक। टारगेट है ना कि हम भारत की इकोनॉमी को 2025 तक पांच ट्रिलियन डॉलर का बनाना चाहते हैं, तो मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ आपको लेके आनी पड़ेगी। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ चूंकि सरकार ने तो ज्यादा एलोकेशन किया नहीं है, तो अगर सरकार ने एलोकेशन नहीं किया है तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करती है मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ। अभी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इस कोरोना के समय पर आएगी या नहीं आएगी आप कह नहीं सकते। टेक्सटाइल सेक्टर में क्या प्रॉब्लम है? टेक्सटाइल सेक्टर की प्रॉब्लम यह है कि भाई टेक्सटाइल सेक्टर एम्प्लॉयमेंट पैदा करता है, कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियलाइजेशन लेके आता है। टेक्सटाइल सेक्टर को आप कॉम्पिटिटिव तब बना सकते हो जब आप एक्सपोर्ट को प्रमोट करोगे, और इस समय पे एक्सपोर्ट प्रमोट होना वैसे ही मुश्किल हो रहा है क्योंकि एक्सचेंज रेट अप्रिशिएट हो रहा है। एक्सचेंज रेट अप्रिशिएट पता है ना आपको, अगर हमारी करेंसी डीवैल्यू होती है तो एक्सपोर्ट सस्ते आसान हो जाते हैं, और अगर हमारी करेंसी अप्रिशिएट होती है तो इंपोर्ट्स आसान हो जाते हैं। क्योंकि भाई मान लो एक डॉलर पे सत्तर रुपए मिल रहे थे और फिर एकदम से एक डॉलर पे सौ रुपए मिलने लगे, तो हमारी करेंसी डीवैल्यू हो गई, तो हमारे एक्सपोर्ट्स बहुत कॉम्पिटिटिव हो जाएंगे। क्योंकि पहले एक डॉलर पे बाहर वाला आदमी सत्तर रुपए की चीज खरीद पा रहा था इंडिया से, अब वो एक डॉलर पे सौ रुपए की चीज खरीद पा रहा है इंडिया से, तो इंडिया की चीजें बाहर वालों के लिए सस्ती हो जाएंगी, तो बहुत एक्सपोर्ट होना लगेगा। इसलिए करेंसी जब डीवैल्यूएशन होता है तो एक्सपोर्ट्स आसान हो जाते हैं, लेकिन इस समय पे करेंसी अप्रिशिएट कर रही है, और ये बात सही भी है। अभी एक महीने पहले ही देखे तो एक डॉलर पे पचहत्तर रुपए था, अब एक डॉलर पे बहत्तर या तिहत्तर रुपए आ गया, तो कहीं ना कहीं करेंसी अप्रिशिएट कर रही है, ठीक है ना भाई। तो इन सब चीजों के चलते कहीं ना कहीं हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो अनकॉम्पिटिटिव हो रहे हैं, और जब एक्सपोर्ट्स अनकॉम्पिटिटिव हो रहे हैं तो टेक्सटाइल सेक्टर को धक्का लगेगा, क्योंकि टेक्सटाइल सेक्टर में फैब्रिक, गारमेंट्स बहुत एक्सपोर्ट होते हैं इंडिया से। फिर कहीं ना कहीं हमारे इस बार के बजट में एक डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बनाने की बात की गई है। आप देखिए, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है ना, उसको सपोर्ट देगा ये डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। ठीक है भाई, अच्छी बात है, आप डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बना रहे हो, लेकिन भाई एक तो दो चीजें होती हैं, एक तो होता है रेगुलेटरी इश्यूज, एक तो होता है एग्जीक्यूशन का रिस्क। जब भी कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनता है उसमें रेगुलेटरी इश्यूज आते हैं, तो भाई उसका आपको इन्वायरमेंटल अप्रूवल लेना है, सोशल इंपैक्ट असेसमेंट करवाना है। रेगुलेटरी इशू के चलते बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लटक जाते हैं, और मान लो आपने एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को बनाना शुरू कर दिया, बीच में वो लटक गया, तो एग्जीक्यूशन से रिलेटेड रिस्क है। इन रिस्क को हटाने के लिए कुछ भी नहीं किया गया, पहली चीज। फिर भाई ये जो डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, ये पब्लिक सेक्टर बैंक्स के ऊपर से ऐसा बोला जा रहा है कि प्रेशर हटा देगा। बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने पैसा उधार पे दे रखा है, ये पैसा वापस आता नहीं, लोन एनपीए हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा कहा जा रहा है कि डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इस एनपीए को कम कर देगा, चूंकि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को ये पैसा देगा। अभी कितना देगा कितना नहीं देगा ये तो समय बताएगा। बजट में एक और पॉइंट रखा गया है कि भाई कहीं ना कहीं लोगों को ये उम्मीद थी कि जैसे मनरेगा रूरल वर्कर्स के लिए स्कीम है, ऐसी कोई स्कीम अर्बन वर्कर्स के लिए भी खोली जाएगी, जिसको आप कह सकते हो कि अर्बन वेलफेयर टाइप की स्कीम हो जाएगी। लेकिन इस तरीके की कोई चीज़ नहीं हुई है। वैसे तो इनफॉर्मल इकानमी में काम करने वाले लोगों को, रेडी वाले, स्ट्रीट वेंडर्स, गिग इकोनॉमी के वर्कर्स को सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट्स दिए गए हैं, बट अर्बन एम्प्लॉयमेंट की कोई नई स्कीम नहीं चलाई गई है जिसके बारे में सोचा गया था कि चलाई जाएगी। फिर एक और बहुत बड़ी बात बोल रहे हैं, यहां पे सरकार ने टारगेट रखा है कि इस साल में जो हमारी फिस्कल डेफिसिट है 9.5%, ये रहने वाली है 2021 में, ये आने वाले 21-22 में कितनी हो जाएगी, 6.8% ऑफ द जीडीपी। तो 2020-21 में फिस्कल डेफिसिट है 9.5% ऑफ जीडीपी, 2021-22 में 6.8% ऑफ जीडीपी। तो ये फिस्कल डेफिसिट कम कैसे हो रही है? इसके लिए सरकार ने तीन लॉजिक दिए हैं। पहला लॉजिक तो सरकार ने ये दिया है कि जो बेस इफेक्ट है वो बेस इफेक्ट बढ़ जाएगा। 2020-21 में जो टोटल इकोनॉमी है वो जितनी है और 2021-22 में जो टोटल इकोनॉमी है वो जितनी है ये ज्यादा हो जाएगी, दिस विल बी मोर और दिस इज लेस। तो दो ऑब्वियसली बात है 2020-21 और 21-22 में इकोनॉमी बढ़ेगी तो 21-22 में हमारी इकोनॉमी ज्यादा हो जाएगी, तो डिनोमिनेटर बड़ा हो जाएगा, तो ओवरऑल ये जो 6.8% का फिगर है ये थोड़ा कम दिखेगा। इसके लिए इकोनॉमी का बड़ा होना जरूरी है, पहली चीज। दूसरी चीज, सरकार को उम्मीद है कि 2021-22 में उनको कुछ और अच्छे टैक्स रेवेन्यूज मिलेंगे, दूसरी चीज। तीसरी चीज, सरकार को उम्मीद है कि जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं, सरकारी कंपनी है, इनके शेयर्स को बेच के हम पैसा कमा लेंगे, जिसको आप बोलते हो डिसइन्वेस्टमेंट, तो डिसइन्वेस्टमेंट से अच्छे रेवेन्यू आ जाएंगे। इन तीन चीजों के बेसिस पे सरकार बोल रही है कि फिजिकल डेफिसिट 9.5% से कम होके 6.8% पे आ जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं ये चीजें होंगी या नहीं होंगी उस पर एक बहुत बड़ा डाउट है। यहां पे सुरेश बाबूजी साफ-साफ ये बोल रहे हैं कि जो तीन पैरामीटर्स पे आप ये 9.5% की जीडीपी को, सॉरी फिजिकल डेफिसिट को 6.8% पे लेके आ रहे हो, ये होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इतने अच्छे मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अभी भी ये हमारे इंडियन इकोनॉमी के नहीं है। उसके बाद यहाँ पे author one nation one elections की भी बात हो रहा है।
लगभग चार लेजिस्लेटिव असेंबलीज में 2021 में इलेक्शन होने वाले हैं। ये जो हर साल, हर दूसरे साल या हर साल इलेक्शन होते रहते हैं, ये कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी को गड़बड़ कर देते हैं। बहुत सारा पैसा खत्म होता है इन इलेक्शंस पे और वो टैक्स पेयर का मनी होता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पैसा खत्म करना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं इलेक्शन को यूनिफॉर्म करने की जरूरत है। भाई हर आने वाले साल में कोई ना कोई इलेक्शन हो रहा है, ये सही नहीं है। कम से कम इलेक्शन को आप इस प्रकार से रखिए कि दो ही बार इलेक्शन हो। जैसा कि पहले एक आइडिया नहीं मूट हुआ था कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जब इलेक्शन होगा, लोकसभा का जब इलेक्शन होगा, तो आधे स्टेट्स का इलेक्शन लोकसभा के इलेक्शन के साथ हो जाएगा और आधे स्टेट्स का इलेक्शन अलग से करवा लेंगे कभी। तो उस प्रकार का कोई अगर आइडिया आ जाता है तो पैसा कम खत्म होगा, पैसा कम खत्म होगा तो भाई कहीं ना कहीं पैसा बचेगा, पब्लिक रेवेन्यू बचेगा, जो कि इलेक्शन में खर्चा तो टैक्स पेयर मनी से ही होता है। तो ये सब बातें यहाँ पे कही जा रही हैं। अगले आर्टिकल पे आते हैं। It's goodbye to fiscal orthodoxy. Budget 2021 2021 is a departure from the key tenet of Washington Consensus, macroeconomic stability. Washington Consensus ने कॉन्सेप्ट दिया मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का, और हमारा जो बजट है वो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के हिसाब से नहीं है। तो अब ये एक अलग ही व्यू पॉइंट है जो क्या बताएगा, जो बताएगा कि सरकार जरूरत से ज्यादा खत्म कर रही है। अब तक सारे पॉइंट्स क्या बता रहे हैं कि सरकार बहुत कम खत्म कर रही है, ये बताएगा कि सरकार जरूरत से ज्यादा खत्म हो रही है। तो भाई कहीं ना कहीं सरकार ने टारगेट रखा है फाइनेंशियल ईयर 21 में 9.5% फिस्कल डेफिसिट का और फाइनेंशियल ईयर 22 में 6.8% फिस्कल डेफिसिट का। लेकिन क्या इतनी फिस्कल डेफिसिट अच्छी है हमारी इकोनॉमी के लिए, ऐसा यहाँ ऑथर बोल रहे हैं। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, A change in fiscal stance is a part of a selective departure from market orthodoxy that has marked the government economic policy in the last few years. The government has increased duties on some imports in order to protect and foster domestic industries. It has introduced performance-linked incentive that goes counter to market economy. The government is however happy to adhere to other elements of market orthodoxy जैसे डायरेक्ट एफडीआई और प्राइवेटाइजेशन। क्या बोला जा रहा है, अब एक एक करके समझाता हूं। पहले सरकार मार्केट ऑर्थोडॉक्सी को फॉलो करती थी। मार्केट ऑर्थोडॉक्सी मतलब फिजिकल कंजर्वेटिज्म, मतलब पैसा संभाल के खत्म करना है, कुछ भी उड़ाते नहीं रहना है। लेकिन अब कहीं ना कहीं सरकार ज्यादा पैसा खत्म कर रही है। अब सरकार दूसरी तरीके की चीजें कर रही है। पहले की सरकारें क्या करती थी, इंपोर्ट पे ज्यादा डिपेंडेंट रहती थी, तो चाइना से इंपोर्ट होकर सामान आए जा रहा है तो आने दो। अब सरकार क्या कर रही है कि चाइना से सामान कम मंगा के हम अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को डेवलप करेंगे। तो आप कह सकते हो कि यहां पे जो सरकार का मार्केट स्टांस है ये बदल रहा है। पहले जिस ऑर्थोडॉक्स तरीके से सरकारें चलती थी वो कम हो रही है। तो पहले सरकारें कम खर्चा करती थी, अब सरकार ज्यादा खर्चा कर रही है। पहले सरकारें इंपोर्ट्स पे ज्यादा डिपेंडेंट थी, अब सरकार कोशिश कर रही है कि हम अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को डेवलप करें, इंपोर्ट्स थोड़ा कम करें। और सरकार यहां पे जो भी इंसेंटिव दे रही है वो परफॉर्मेंस से लिंक्ड करके दे रही है, जो कि मार्केट इकोनॉमी के अगेंस्ट जाता है। क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं देखिए, जब आप परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव देखते हो तो आप फ्री मार्केट इकोनॉमी को वायलेट करते हो। पहली बात तो परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव में सीधी सीधी बात है कि जो कंपनीज ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड हैं उनको फायदा हो जाएगा, नई कंपनीज आगे नहीं आ पाएंगी। और कहीं ना कहीं एक ओपन इकोनॉमी में नई कंपनीज के पास आगे होने की भी काबिलियत होनी चाहिए। लेकिन सरकार को रिजल्ट से मतलब है, इसलिए उन्होंने परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव लिया है। परफॉर्मेंस लिंक इंसेंटिव समझ रहे हो ना कि इलेक्ट्रॉनिक्स के फील्ड में, ऑटोमोबाइल के फील्ड में जो परफॉर्मेंस देगा, जो इतना प्रोडक्शन कर देगा, उसको ही हम बेनिफिट देंगे, जो नहीं प्रोडक्शन कर पाया उसको बेनिफिट नहीं मिलेंगे। लेकिन मार्केट ऑर्थोडॉक्सी के कुछ कंसेप्ट जिसको लग रहा है कि जिसको सरकार को लगता है कि ये हमारे देश में डेवलपमेंट ला सकते हैं, उनको सरकार ने रखा है। जैसे कि प्राइवेटाइजेशन अभी भी मेंटेन्ड है, एफडीआई सरकार अभी भी बाहर से बुला रही है, क्योंकि सरकार को ऐसा लगता है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर बाहर से आता है तो टेक्नोलॉजी भी आएगी बाहर से, चाहे कहीं ना कहीं चाइना जैसी जो कंट्रीज हैं वो इसी के दम पे आगे बढ़ी हैं, तो हम भी इसी के दम पे आगे बढ़ेंगे। ये होगा कि नहीं होगा ये समय बताएगा। अगर आपको सरकार की फिजिकल थिंकिंग की शिफ्ट को समझना है तो आपको एक डॉक्यूमेंट पढ़ना पड़ेगा बजट का, और उस डॉक्यूमेंट को पिछले बजट के डॉक्यूमेंट से कंपेयर करना पड़ेगा। और इस डॉक्यूमेंट का नाम है medium term fiscal policy cum fiscal strategy statement. Medium term fiscal policy cum fiscal strategy statement. ये भाई जो डॉक्यूमेंट है बहुत सारे फिस्कल इंडिकेटर्स के बारे में बताता है। अब देखते हैं, अगर आप इस डॉक्यूमेंट को पिछले सालों में देखोगे तो ये डॉक्यूमेंट किस हिसाब से चीजें बताता था। जिस साल ये डॉक्यूमेंट आता था उससे पहले के दो साल के प्रोजेक्शंस बताता था और उसके आगे के दो साल के प्रोजेक्शंस बताता था, और ये बताता था कि इकोनॉमी फिस्कल कंसोलिडेशन के पाथ पे चल रही है या नहीं चल रही है, और ओवरऑल हम जीडीपी में तीन परसेंट तक के फिस्कल डेफिसिट के टारगेट पे पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। डॉक्यूमेंट पहले ये बताता था। अब ये डॉक्यूमेंट बोल रहा है फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच के हिसाब से कि 2025-26 तक हम टारगेट करेंगे कि हम फिस्कल डेफिसिट को 4.5% ऑफ जीडीपी पे ले आए। मैं आपको यह बता दूं दोस्तों, 2014 से सरकार का यह टारगेट रहा है कि भाई तीन से लेके साढ़े तीन परसेंट के अंदर फिस्कल डेफिसिट को मेंटेन किया जाए, हो सके तो तीन परसेंट तक फिस्कल डेफिसिट को लेके आया जाए। और ये पिछले सात आठ साल से सरकार टारगेट कर रही है, और इससे होगा फिस्कल कंसोलिडेशन। फिस्कल कंसोलिडेशन मतलब हमारा उधार धीरे धीरे घटता जा रहा है, कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी के जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो अच्छे होते जा रहे हैं, सीधी बात है। लेकिन अब सरकार साफ साफ बोल रही है कि भाई तीन परसेंट तो जीडीपी पॉसिबल लगी नहीं रही है, 2025-26 तक हम ये ट्राई करेंगे कि हम साढ़े चार परसेंट ऑफ द जीडीपी तक चीजें लेके जाएं। अब this is in violation of fiscal responsibility and budget management act. तो फाइनेंस मिनिस्टर ने यह भी बोला है कि हम फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी और बजट मैनेजमेंट को एक्ट को अमेंड करेंगे और उसमें इंक्लूड करेंगे एक क्लॉज ऑफ 4.5% ऑफ जीडीपी। मतलब कि अब हमारा टारगेट इज नॉट 3%, of fiscal deficit. Now our target is 4.5% of fiscal deficit. मतलब कहीं ना कहीं फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बोल दिया है कि एफआरबीएम एक्ट के अंदर अब तीन परसेंट ऑफ फिस्कल डेफिसिट को मेंटेन कर पाना पॉसिबल नहीं है, साढ़े चार परसेंट पे हम लेके जाएंगे चीजों को। सरकार ओपनली बोल रही है कि अब खर्चा कम नहीं किया जा सकता, बट क्या ये सही है? क्या ये इंटरनेशनल नॉर्म्स के हिसाब से है? क्या इतना खर्चा इंडिया की मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए अच्छा है? यहां पे बात करी जा रही है वॉशिंगटन कंसेंसस की। ये वॉशिंगटन कंसेंसस क्या है? This is the framework of market oriented economics. और वॉशिंगटन कंसेंसस से हमारा बजट डिपार्ट कर रहा है, अलग जा रहा है। वॉशिंगटन कंसेंसस के हिसाब से ही पॉलिसी मेकिंग होती है दुनिया में, और इस वॉशिंगटन कंसेंसस में एक कंसेप्ट है macro economic stability. Macro economic stability क्या बोलता है? It means that government budgets need to be broadly in balance so that borrowings to finance the deficit are kept to the minimum. मानी वॉशिंगटन कंसेंसस ये बोल रहा है कि जो सरकारों के बजट हैं वो थोड़ा सा सही बैलेंस में होने चाहिए। खर्चा आप उतना करिए जितना जरूरी है, मतलब आप कम से कम खर्चा करें, बहुत ज्यादा उधार पे पैसा ना उठाएं खर्चा करने के लिए। कहीं ना कहीं ग्रीस जैसी कंट्रीज, पोर्टुगल जैसी कंट्रीज, ये जो यूरो क्राइसिस आई थी ना, उसमें ग्रीस के पास पैसा खत्म हो गया था। प्रॉब्लम यही थी कि ग्रीस के पास पैसा था नहीं, मार्केट से उसने बहुत ज्यादा पैसा उठा लिया और फिर बैंक्रप्सी की सिचुएशन आ गई। तो इस चीज को ना करने के लिए मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होना जरूरी है। मतलब पैसा खत्म करने के लिए आप एक लिमिट से ज्यादा पैसा मार्केट से उधार के उठा उठा के ना खत्म करते जाओ, कहीं ना कहीं आपको ऑस्टेरिटी लेके आनी है। ऑस्टेरिटी मतलब थोड़ा पैसा बचाना है, ये बोलता है वॉशिंगटन कंसेंसस। प्रॉब्लम ये है कि ये ऑस्टेरिटी वाला जो नॉर्म था, कोरोना के पहले तक तो दुनिया भर की कंट्रीज फॉलो कर रही थी। अब कोरोना का क्राइसिस जैसे ही लगा उसके बाद से ये ऑस्टेरिटी अब एक लग्जरी बन गया है, अब ऑस्टेरिटी हो ही नहीं पा रही है। और अब सीधे सीधे बात जो इंडिया में बजट आया और उससे पहले इकोनॉमिक सर्वे आया, वो सीधे सीधे इनडायरेक्टली यही बोल रहा है कि भाई ऑस्टेरिटी अब नहीं हो पाएगी। A groundwork has been prepared for a departure from rigid adherence to fiscal consolidation. अब तक हम जो फिस्कल कंसोलिडेशन करने की कोशिश कर रहे थे, that is not at all possible. कहीं ना कहीं उस फिस्कल कंसोलिडेशन से अब हमको डिविएट करना ही पड़ेगा। और यहां पे इकोनॉमिक सर्वे में ओलिवियर ब्लैंकर्ड के एक कोट को जोड़ा गया और ये कोट बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखिए क्या लिखा हुआ है। If the interest rate paid by the government is less than the growth rate, then the intertemporal budget constraint facing the government no longer binds. कहने मतलब क्या है? इंटो इंटरटेम्पोरल बजट कंस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है? बजट में आप बताते हो कि हम खर्चा कितना करेंगे और हमारे पास पैसा कहां से आएगा। अभी खर्चा हमारा है 100 करोड़ और पैसा हमारे पास आ रहा है 70 करोड़, तो हम 30 करोड़ मार्केट से उधार उठा के खर्चा करेंगे। जब इस 30 करोड़ को हम मार्केट से उधार उठाएंगे तो इसके ऊपर हमको ब्याज चुकाना पड़ेगा।
लेकिन अगर हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ अच्छी हो रही है तो मान लीजिए हम 100 करोड़ खत्म कर रहे हैं और हमारी इकोनॉमी 10 परसेंट की ग्रोथ रेट से ग्रो कर रही है, लेकिन अपने उधार के ऊपर हम जो इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं वो पाँच परसेंट का दे रहे हैं, तो चीजें सही हैं, ऐसा बोल रहे हैं ओलिवियर ब्लैंकार्ड। ओलिवियर ब्लैंकार्ड का ये बोलना है कि सरकारें मार्केट से पैसा उठाती हैं, तो मान लीजिए सरकारों ने मार्केट से पैसा उठाया पांच प्रतिशत इंटरेस्ट रेट पे और इकोनॉमी की जो ग्रोथ रेट है वो दस परसेंट है, तो जब तक इकोनॉमी की ग्रोथ रेट दस परसेंट है और मार्केट से जो पैसा उठाया सरकार ने उस पर सरकार इंटरेस्ट दे, दे रही है पांच परसेंट, तब तक मार्केट से पैसा उठा सकती सरकार। बस सरकार की जो इकोनॉमी की ग्रोथ है वो ग्रोथ जो सरकार इंटरेस्ट रेट दे रही है बाहर से उठाए हुए पैसे को, उससे ज्यादा होनी चाहिए, तो तो आपका बाहर से पैसा उठा पाना सही है। द मोमेंट आप ये समझिए, the moment interest rate growth differential, the difference between the interest rates and growth rate becomes negative, ये इंटरपेंटोल, ये टेम्पोरल बजट कंस्ट्रेंट प्ले में आ जाएगा। मतलब कि हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ मान ली हो जाती है पांच परसेंट और हम बाहर से जो पैसा उठा रहे हैं वो है दस परसेंट ब्याज पे, तब ये चीज फीजिबल नहीं हो पाएगी। तो ओलिवियर साहब का यही बोलना है कि हमारी इकोनॉमी तेजी से बढ़ रही है और जो पैसा हमने बाहर से उठाया वो कम रेट इंटरेस्ट रेट पे उठाया तो, तो चल जाएगा, लेकिन हमने पैसा ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे उठा रखा है और हमारी इकोनॉमी उतनी तेजी से ग्रो नहीं कर रही है, तो फिर ये फाइनेंशियली अनवायबल हो जाएगा, सरकार कभी ना कभी, देश कभी ना कभी बैंकरप्ट हो जाएगा। समझ के बात को, ये बातें यहाँ पे बोली गई हैं। अब अगर आप यूएस जैसी कंट्रीज की बात करो, एडवांस्ड इकोनॉमीज की बात करो, वहां पे इंटरेस्ट रेट्स निगेटिव हो गए हैं। कहने का मतलब क्या है, Federal Reserve of USA, Federal Reserve of USA अपने ट्रेजरी बिल्स इशू करता है, जैसे आरबीआई ट्रेजरी बिल्स इशू करता है सरकार के, फेडरल रिजर्व भी इशू करता है। फेडरल रिजर्व के जो ट्रेजरी बिल्स है ना, उसमें इंटरेस्ट रेट बहुत कम मिलता है। मान लो एक हजार डॉलर का ट्रेजरी बिल है तो उसमें एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, कभी कभी निगेटिव इंटरेस्ट रेट्स मिलता है। क्यों? क्योंकि यूएस सरकार सबसे ज्यादा भरोसेमंद है। जो भी बंदा यूएस सरकार के ट्रेजरी बिल्स खरीद रहा है और यूएस सरकार को पैसे दे रहा है, उसके दिमाग में एक चीज तो क्लैरिटी है कि हमें हमारा पैसा वापस मिल जाएगा। और जितना सेफ वो इन्वेस्टमेंट मैकेनिज्म होगा उस पर उतना कम ब्याज मिलेगा, जितना रिस्की इन्वेस्टमेंट होगा उतना ज्यादा ब्याज मिलेगा। तो सोमालिया को अगर अपने ट्रेजरी बिल बेचने हैं तो इंटरेस्ट रेट ज्यादा देना पड़ेगा क्योंकि रिस्क ज्यादा है। लेकिन अगर फेडरल रिजर्व को अपने ऑफ द यूएसए को अपने ट्रेजरी बिल बेचने हैं तो बहुत कम इंटरेस्ट रेट मिलेगा, क्योंकि सबको पता है कि फेडरल रिजर्व हमें पैसा वापस कर देगा। तो इसी यही बोला जा रहा है कि जो एडवांस्ड इकोनॉमीज हैं वहां पे इंटरेस्ट रेट्स बहुत कम हो गए हैं, तो उनका जो ग्रोथ रेट है उनके इंटरेस्ट रेट से हमेशा ज्यादा ही होता है। इसलिए ये जो ओलिवियर साहब बोल रहे हैं, ओलिवियर ब्लैंकार्ड साहब, ये बातें डेवलप्ड कंट्रीज में तो प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड है, बट इंडिया में आगे आने वाले समय में प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड रहेंगी या नहीं रहेंगी, इस बात पे थोड़ा डाउट है। हमारे आगे आने वाले समय में हमारी जो ग्रोथ रेट है और हम जितना ब्याज दे रहे हैं बाहर से उठाए हुए पैसों पे, उसमें पॉजिटिव डिफरेंस रहेगा या नहीं रहेगा, इस बात को सोचना अभी थोड़ा सा मुश्किल है। वो आने वाले सालों में ही पता चलेगा। अभी के लिए तो हम जिस ब्याज पे पैसा उठा रहे हैं बाहर से वो कमी है और हमारी ग्रोथ रेट भी लग रहा है कि ठीक ठाक हो जाएगी अगले साल, जिस हिसाब से गेस किया जा रहा है कि ग्यारह परसेंट रियल ग्रोथ रेट होगी। तो ये बेसिक पॉइंट है मेरा था आपको, मेरा ऑब्जेक्टिव था आपको पॉइंट समझाना। आई होप आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं वॉशिंगटन कंसेंसस में दो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, एक है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, एक है world bank. International monetary fund और वर्ल्ड बैंक, पहले ये लोग क्या बोलते थे? पहले वो बोलते थे कि पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो आपका सौ परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। हमारी सरकार का लगभग तिहत्तर परसेंट था, ठीक है, कोरोना के पैंडेमिक से पहले। आज की डेट में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक ये बोल रहा है कि आप अपना पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो 125 प्रतिशत ले, तक लेके जा सकते हो, क्योंकि कोरोना का पैंडेमिक लगा हुआ है और ज्यादा पैसा खत्म करने की जरूरत है, लोगों को मदद है पैसे की। तो मतलब international monetary fund, world bank जो पहले बोलते थे कि आपका पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो 100 परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए, वो अब परमिशन दे रहे हैं 125 परसेंट तक जाने की। इंडिया का पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो पिछले कई साल से 70 परसेंट के आसपास घूम रहा है। डेप्ट टू जीडीपी रेशियो, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको वीडियो मिल जाएगी, वहां पे मैंने बहुत डिटेल में समझाया है कि पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो क्या होता है। ओके, तो भाई इंडिया का 73 परसेंट था कोरोना से पहले, अब बोला जा रहा है कि कोरोना के बाद लगभग 90 परसेंट हो गया है इंडिया का पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो। तब भी ओरिजिनल 100 परसेंट से कम ही है वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ वाले इंडिकेटर से, और 125 परसेंट से तो बहुत ही कम है। तो आप इस हिसाब से देखोगे तो हमारी मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ठीक है, लेकिन फिर भी 90 परसेंट ऑफ द जीडीपी का डेप्ट उठाना है, ये भी सही बात नहीं है। बट कहीं ना कहीं ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है और ये जो वर्ल्ड बैंक है, वो ये बोल रहे हैं सरकारों की कि आप उधार उठा लो पैसा। और कहीं ना कहीं इकोनॉमिक सर्वे भी ये बोल रहा है कि भाई देखिए डेप्ट सस्टेनेबिलिटी की आप चिंता मत करिए, डेप्ट सस्टेनेबिलिटी 2030 तक रहेगी। क्यों 2030 तक रहेगी? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे इकोनॉमिक सर्वे और वर्ल्ड बैंक बोल रहा है कि 125 परसेंट तक ऑफ जीडीपी आप लोन उठा सकते हो, और इंडिया का लोन कोरोना के बाद भी 90 परसेंट ऑफ जीडीपी तक ही पहुंचा है। तो कहीं ना कहीं भाई हम लोग सस्टेनेबल हैं, हम लोग फिस्कल पॉलिसी को एक्सपैंड कर सकते हैं। और चूंकि 2020-21 में हमारी इकोनॉमी नीचे गई है तो 2021-22 में बहुत ऊपर जाएगी। तो चूंकि हमारी इकोनॉमी 2021-22 में बहुत ऊपर जाएगी तो एक एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी हम लेके आ सकते हैं जिससे ग्रोथ बढ़ेगी और डेप्ट टू जीडीपी रेशियो बढ़े होंगे, बट इतने ज्यादा नहीं बढ़े होंगे कि हमें प्रॉब्लम हो जाए। फिर एक बात और बोली जा रही है, जब आप फिस्कल डेफिसिट को बढ़ा रहे हो, एक लिमिट से ज्यादा पैसा पंप इन कर रहे हो इकोनॉमी में, फिस्कल कंसोलिडेशन टारगेट्स को वॉयलेट कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा। तो ये जो इन्फ्लेशन का टारगेट आप रखते हो चार प्लस माइनस दो परसेंट की रेंज में, इसको भी चेंज करो। हालांकि इसको चेंज करने से मना कर दिया है फाइनेंस मिनिस्टर ने। फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला है कि कुछ सरप्राइजेज ही ठीक है, एक लिमिट से ज्यादा सरप्राइजेस ठीक नहीं है। तो भाई हम लोग जो अपना फिस्कल डेफिसिट का टारगेट है इसको साढ़े चार परसेंट तक लेके जा रहे हैं। अभी यहाँ पे हम इन्फ्लेशन के टारगेट को भी एकदम से बदल दें वो सही नहीं है, एकदम से बहुत सारे सरप्राइजेस सही नहीं है। बट इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स का ये बोलना है कि जब आप फिस्कल कंसोलिडेशन के टारगेट्स को वॉयलेट कर रहे हो, ज्यादा पैसा इकोनॉमी में पंप इन कर रहे हो, तो आगे आने वाले समय में इन्फ्लेशन बढ़ेगा ही बढ़ेगा। आप उसको चार परसेंट तक लिमिटेड नहीं रख पाएंगे, चार प्लस दो छह परसेंट तक भी लिमिटेड नहीं रख पाएंगे। आप अभी देख लीजिए सात सात साढ़े सात परसेंट से ज्यादा चल रहा है इन्फ्लेशन, ठीक है। उसके बाद ये बोला जा रहा है कि टैक्स टू जीडीपी रेशियो तो बढ़ नहीं रहा, टैक्स कलेक्शन बढ़ नहीं रहा, तो सरकारें क्या सोच रही हैं कि पब्लिक एसेट्स को बेच के पैसा कमा लिया जाए। अभी ऐसे समय में पब्लिक एसेट्स को सस्ते दामों में बेच देना ये ठीक नहीं है। This is a high risk strategy. Revenues from disinvestment जितना सोचा गया था उससे बहुत कम आए थे। एयर इंडिया की जो सेल चालू हुई थी वो आज तक चालू है, पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो पाई है। तो सस्ते दामों में पब्लिक सेक्टर के एसेट्स बेच देना ये भी बिल्कुल सही नहीं है। और फाइनली सरकार दो चीजें प्रमोट कर रही है और दोनों चीजें कहीं ना कहीं एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं। एक तरफ पे सरकार प्रमोट कर रही है लार्ज एफडीआई, तो बाहर के कंपनीज आके इंडिया की इकोनॉमी में पैसा पंप इन करें, अपनी टेक्नोलॉजी को लेके आए, तो ठीक है भाई। लेकिन जितना ज्यादा एफडीआई मतलब उतने ज्यादा फॉरेन कंपनीज की प्रेजेंट, प्रेजेंस इंडियन मार्केट में, ये पहली बात हो गई। दूसरी बात क्या हो गई, आत्मनिर्भर भारत। आप आत्मनिर्भर भारत की बात करते हो मतलब आप इंडियन कंपनीज को स्ट्रांग करने की बात कर रहे हो, तो दोनों चीजें कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हैं। एक तरफ पे आप एफडीआई बढ़ा के फॉरेन प्रेजेंस को बढ़ा रहे हो, दूसरी तरफ आत्मनिर्भर भारत के थ्रू आप इंडिया की कंपनीज को स्ट्रांग करने की बात कर रहे हो, तो आप किस तरीके से बेसिक चीजें कर रहे हो। यहाँ पे सरकार का मोस्ट प्रॉब्ली जो टारगेट है वो ये है कि बाहर की कंपनीज आए, अपनी टेक्नोलॉजी लेके आए और उनको देखा देखी हमारी जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं वो भी आगे बढ़ेंगी, ठीक है। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। लार्ज स्केल प्राइवेटाइजेशन जो सरकार प्रमोट कर रही है उससे भी ज्यादा कुछ होने वाला नहीं है। फिर ये जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं जाएंगी, अभी आप अगर प्राइवेटाइजेशन करते हो, डिसइन्वेस्टमेंट करते हो, तो बहुत सारी जो सरकारी बैंक है, सरकारी एंटरप्राइज है जिनको आप प्राइवेटाइज कर रहे हो, उनकी नौकरियां जाएंगी तो उसका बैकलैश होगा, वो एक अलग प्रॉब्लम है। तो ऐसी बहुत सी प्रॉब्लम्स यहाँ पे सरकार के सामने आने वाली हैं। तो सरकार को जो भी स्टेप लेना है बहुत सोच समझ के लेना चाहिए, यही ऑथर यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। जितना ज़्यादा क्लियर तरीके से हो सकता था उतना ज़्यादा क्लियर तरीके से चीज़ें मैंने आपको समझा दी। फाइनल आर्टिकल में चलते हैं, on the alert always, much more needs to be done for left wing extremism to be completely wiped out. नवंबर 2020 में एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ था हमारे एक असिस्टेंट कमांडेंट कोबरा बटालियन के, फुल फॉर्म है इसका commando battalion for resolute action, Nikhil P Bhalerao, इनकी मृत्यु हो गई। एक आईईडी ब्लास्ट हो गया, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस। एक्चुअली में हो क्या रहा था कि एक एंटी माओइस्ट ऑपरेशन हो रहा था, जो माओइस्ट थे उन्होंने आईईडी बम छुपा रखा था, उसके फटने की वजह से हमारे असिस्टेंट कमांडेंट जी की जान चली गई और आठ और लोगों को चोट लगी है।
तो अब इससे किस चीज़ पे ध्यान जाता है? इससे ध्यान इस बात पे जाता है कि हमको अपनी जो इंटेलिजेंस सिस्टम है इनको इन्हेंस करने की ज़रूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब तक हमारे इंटेलिजेंस सिस्टम्स इन्हेंस नहीं होंगे, इस प्रकार के जो भी आप कह सकते हो कि इवेंट्स है वो होते ही रहेंगे। और पहले भी अनफॉर्चुनेटली हमारे जवानों शहीद हुए। 2008 में छत्तीसगढ़ में लैंड माइन ब्लास्ट हुए थे बहुत सारे, जिसकी वजह से सीआरपीएफ के 80 जवान शहीद हो गए। उसके बाद जो होम अफेयर्स थे उस समय पे chief minister of home affairs P Chidambaram, उन्होंने बोला कि लेफ्ट विंग एक्टिविज्म वाले स्टेट छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, वहां बहुत सारे सीआरपीएफ पर्सन को डिप्लॉय किया जाएगा। किया भी गया और कहीं ना कहीं उससे माओइज्म खत्म भी हुआ था। इन लोग को पहले 12 हफ्ते की इंडक्शन ट्रेनिंग दी गई छत्तीसगढ़ में, लेकिन इंडक्शन ट्रेनिंग के बाद भी आप देखिए तो 2009 से लेकर 2010 के बीच में 76 सीआरपीएफ के जवानों की शहीद हो गए दंतेवाड़ा में अप्रैल 2010 में। सीआरपीएफ भी भाई ट्रेंड एक पैरामिलिट्री फोर्स है, ये चुप बैठने वाले हैं नहीं। इन्होंने 200 मॉइस्ट कैडर्स को एलिमिनेट कर दिया 2009 से लेकर 2011 के बीच में। धीरे धीरे सीआरपीएफ जीतता गया और मॉइस्ट हारते गए। अब बहुत सी जगहों पे मॉइस्ट ऑन द रन है, या तो वो सरेंडर कर रहे हैं या भाग रहे हैं। 2019 में 55 माओइस्ट मारे गए, 32 लास्ट साल 2020 में मारे गए। लास्ट डेकेड में 570 माओइस्ट मारे जा चुके हैं और अभी के लिए जो माओइस्ट का मोराल है बहुत ज़्यादा नीचे है। सितंबर 2018 में 360 माओइस्ट ने भारत सरकार के सामने और सीआरपीएफ के सामने सरेंडर कर दिया। लेकिन अब यहां पे देखिए हमारे बहुत सारे जवान ऑलरेडी शहीद हो चुके हैं, ओके, और कहीं ना कहीं ये जो लोग मर रहे हैं माओइस्ट, ये भी देश के नागरिक ही हैं, कहीं ना कहीं लाइफ्स जा रही हैं। और स्पेशली यहाँ पे हमारे जो जवान हैं उनकी लाइफ्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अपना घर बार छोड़ के वो देश के लिए काम कर रहे हैं। तो ऐसा इंटेलिजेंस सेटअप होना चाहिए कि ये जो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक है ये कम हो सके, ये सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ऊपर होने वाले अटैक को रोक सके और साथ साथ सिक्योरिटी फोर्सेस हमेशा ऑन द ऑफेंसिव पे रहे। क्योंकि अगर मॉइस्ट कैडर समझ नहीं रहे हैं और अटैक कर रहे हैं तो उनके प्यार से बात तो चलेगा नहीं काम, उनको मारना ही पड़ेगा। तो इसके लिए हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के पास ये ताकत होनी चाहिए कि they should be on the offensive. इसके लिए बेल्जियन मेलिन्यूस डॉग्स का इस्तेमाल किया गया। अभी बेल्जियन मेलिन्यूस डॉग्स आईईडीज को डिटेक्ट कर पाते हैं। ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है जिससे मॉइस्ट कैडर्स की मूवमेंट को ऑपरेट किया जा सके। कहीं ना कहीं टेक्निकल इंटेलिजेंस को बढ़ाया जा रहा है, बट उस लेवल की टेक्निकल इंटेलिजेंस नहीं पहुंच पाई जिस लेवल की होना चाहिए। हालांकि आप ये भी नहीं बोल सकते कि कुछ हुआ ही नहीं है, बहुत कुछ हुआ है, बट बहुत कुछ होना अभी भी बाकी है। ओके, सीआरपीएफ जो पर्सनल है वो अभी भी झाड़ियों में रहते हैं, हट्स में रहते हैं, पक्का बिल्डिंग्स नहीं बनाई गई। कहीं ना कहीं उनके लिए पक्का बिल्डिंग बनानी जरूरी है, क्योंकि जो टेम्परेरी हट्स होती हैं they are prone to attacks. अगर पक्का बिल्डिंग बना देंगे तो जो माओइस्ट अटैक है वो भी कम हो जाएंगे और जो वेदर रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो भी कम हो जाएंगी। चीजें थोड़ी थोड़ी सही हो रही हैं बट उतनी भी सही नहीं हो पा रही है। उसमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो आ रही है वो है फंड्स की।
ओवरऑल एकोमोडेशन को बनाने के लिए 114 करोड़ रुपए की डिमांड गई थी सीआरपीएफ की तरफ से, लेकिन केवल 33 करोड़ रुपए अकोमोडेट किए गए। सूटेबल अकोमोडेशन प्रोवाइड करना सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस को ये किसका काम है? तो राज्य की सरकारों का काम है। ओके, और कहीं ना कहीं राज्य की सरकारों ने उतना पैसा नहीं दे पाया, उनके पास अपनी प्रॉब्लम है। राइट टू इंफॉर्मेशन कैंपेनन है ये गोविंदन नमपूर्ति, उन्होंने बोला है कि छत्तीसगढ़ के लिए एमएचए ने 35 करोड़ रुपए एलोकेट किया, 28 करोड़ लगभग झारखंड के लिए एलोकेट किया 2020-21 के एक्सपेंडिचर में for left wing affected states, but कहीं ना कहीं ये जो पैसा एलोकेट किया गया है दिस इज नॉट इनफ। ठीक है, और फाइनली ये बोला जा रहा है कि मान लीजिए एट द एंड बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट से इस लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को हटा भी दिया जाता है, उखाड़ भी फेंका जाता है, तो भी जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं इनको कुछ सालों तक वहीं पे स्टेशन रहना होगा, ताकि ये जो लेफ्ट विंग कैडर्स हैं, जो मॉइस्ट कैडर्स हैं, फिर से उठ के खड़े ना हो जाए। तो भाई कमांडो ऑफ आउटफिट्स जैसे कि ग्रे हाउंड्स, झारखंड जैगुआर्स, ये मॉइस्ट एलिमेंट को रोक सकें, पूरी तरीके से कंप्लीटली एलिमिनेट कर दे मॉइस्ट एलिमेंट्स को। क्योंकि क्या होता है, आपने मॉइस्ट एलिमेंट्स को एलिमिनेट किया, फिर आप जगह छोड़ के चले गए, तो उन मॉइस्ट एलिमेंट्स को मौका मिल गया फिर से खड़े होने का, फिर से अपने आप को काबिल बनाने का, ये मौका ही नहीं देना है। कंप्लीटली इस लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के कर्ज को इंडिया के नक्शे से हटा देना है। और इसके लिए भाई एक्स्ट्रा फंड्स, परमानेंट स्टेशनिंग या फिर आप कह लीजिए प्रोलॉन्ग स्टेशनिंग, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। सरकार की तरफ से पैसों की कमी तो बिल्कुल ही नहीं जानी चाहिए, क्योंकि ये लोग ग्राउंड लेवल पे लेकर लोग लड़ रहे हैं तो कम से कम सरकार पैसा तो भिजवा ही सकती है ना ऊपर से। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। इस आर्टिकल को लिखा है एमपी नेथनेल जी ने, ये इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है रिटायर्ड सीआरपीएफ के। तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों। आई होप आपको ठीक ठाक चीजें समझ में आ गई हो। जितना डिटेल में हो सकता है मैंने समझाया, कुछ आर्टिकल्स छूट गए चूंकि समय नहीं है। अभी इन्हीं तीन आर्टिकल्स में सैंतालीस अड़तालीस मिनट लग गए हैं। Thank you for watching, have a great day. Video को लाइक और शेयर करके जरूर जाना, और अच्छा लगे तो चैनल को ज्वाइन भी करना। Good bye.